इस्राइल हमास जंग और फिर इस्राइल इरान के पड़ते तनाब ने मिडिलीस्ट में भूचाल लाकर रख दिया है। अमेरिकी गतिविद्यों के चलते अब मिडिलीस्ट में तनाफ चरम परा पहुचा है। दरसल इरान के हाल में इस्राइल पर भीशड हवाई हमले के बाद UAE साओधी जैसे अरब मुलकों ने अमेरिका को खुले तोर पर कह दिया है कि इरान पर जवाबी हमले या फिर इराक और यमन पर हमले के लिए उनकी जमीन का इस्तमाल ना किया जाए। कदम सी मिडिलीस्ट की आग और भढ़क सकती है। इरान अकसर अमेरिका पर शेत्रीय तनाव को भढ़काने और बढ़ाने के लिए जिम्मेदार ठहराता रहता है। खास बात है कि इसराइली युद्ध के चलते फिलिस्तीन के समर्थन में सैन अभियानों की ऐसी सिरीश शुरू हुई है जिससे इसराइल की मुश्किले थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। लिबनान, इराक, यमन, सीरिया और बहरीन में प्रतिरोधी की धूरी के सदस्यों ने इसराइल पर फीशड हम लोग बढ़ाया है। इस बीच इसराइल के सबसे कटर दोस्त अमेरिका ने यमन, इराक और सीरिया के खिलाफ आक्रमत्ता शुरू करने के लिए पश्चिम एशिया में परियाप्त सेना तैनात की है। मिडिल इस्ट में अमेरिका ने करीब 40,000 से जादा सेनिकों की तैनातिका रखी है। इन में से अधिकतर सेनिक खासतोर पर खाड़ी मुलकों में हैं जहां अमेरिका के कई रणनितिक एयर और नेवल बेस भी है। बताया जा रहा है कि UAE को डर है कि उसके इलाके से शुरू किये गए अमेरिकी सेनिय अभियानों के चलते उसे प्रतिरोध की धूरी की ओर से निशाना बनाया जा सकता है। एक अधिकारी ने दावा किया कि UAE की ओर से लगाए गए प्रतिबंद आत्म सुरक्षा के नजरिये से है। ऐसे में ये देखना काफी एहम रहेगा कि अमेरिका के इस कदम पर इरान की क्या प्रतिक्रिया रहेगी। दरसल अमेरिकी एर बेस की UAE से कतर शिफ्ट होने से अमेरिका इरान के नस्दी का गया है जो इरान के लिए खत्रे की घंटी साबित हो सकता है और मिडिल इस्ट में तनाव के बढ़ने की एक और वज़य बन सकता है।